अलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस जीडियस चैनल में इस वीडियो में हम बात करेंगे सभी ग्रामिंडाक से उपके लिए एक बड़े अपडेट के बारे में हम बात करेंगे क्या यह अपडेट है और बेसिकली कोई भी नया अपडेट आता है तो उसमें क्या इनिश इस पर्टिकुलर अपडेट में क्या इंपडेट मुद्दा है जिसके बारे में डिसकस करेंगे और साथे साथ आप कोई भी न्यूज जो देखते हैं उसको आप जो है ज़रूर कंफर्म कीजिए जिससे कि आपको जो हमेशा जो है ऑथेंटिक न्यूज मिले और आपको पत इंपॉर्टेंट स्टेप या जो इंपॉर्टेंट कदम उठाया गया वह बैसिकली है कमबाइन ड्यूटी अलाउंस के बारे में अब जैसा कि आप जानते हैं कि स्टेप्स क्या हो सकते हैं इस टाइम पे स्टेप इन चीज़ों का मराने के लिए दूई तिन स्टेप होते ह आप जो है उनसे बात करते हैं हमको लेटर लिखते हैं अगर कोई चीज़ प्राबलम में अगर आप उसको नहीं बताएंगे यह हमको लेटर नहीं भीजा जाएगा तब तक उनको समझ नहीं आएगा तो पहला स्टेप यही है कि कमबाइन ड्यूटी अलाउंस के बारे में क की सिदे सिदे महाँ से लट रहे है आप देखिए यह अलिज़ ग्रामिंग ढाग सेवक यूनिया और नैशनल यूनिया ऑफ ग्रामिंग ढाग सेवक इन्हों नहीं ने लिखाया कि कमबाइन ड्यूटी अलाउंस जो है सिंगल हैंड़ेंड बी पैम को है बहुत कम मिल रहा ह single-handed BPM कौन होता है जो कि male carrier का भी काम कर रहा है और mail delivery का भी काम कर रहा है और जो revision of rates नहीं होए थे the single-handed BPM was being paid 250 for delivery of BO village and only rupees 500 for more than one village और जो है इसमें आप देख सकते हैं कि जो revision से पहले now due to revise rate अब जो rates revised हुए है तो इसमें क्या हुआ है कि जो single-handed BPM है उसको सिर्फ TRC मिल रहा है allowance नहीं मिल रहा for the work in addition to the BPM's work like delivery of mails भी करना है and convince exchange of mails the TRCA is prescribed for the workload arrived after recording the average workload जो TRCA कैसे किया जाते है प्रिस्क्राइब कि पहले जो है workload जो arrive हुआ और average workload कितना है उसके according अब single-handed BPM will have no compensation for the work मतलब जो पहले चीज जो मिल रही थे अब भी नहीं मिल रही है ultimately आप यह देखें कि यह चीज जो है बताना बहुत जरूरी है कि at least जब कोई चीज नहीं revise होती है तो उसमें जो है benefit होना चाहिए उसको loss नहीं होना चाहिए अब ही क्या दिख रहा है कि जो पहले मिल रहा था single-handed BPM को आपको एक तो वैसी दो extra काम कर रहा है mail carrier and mail delivery दोनों का काम एक साथ कर रहा है और अब जो at TRCA सिर्फ मिलेगा उसको कोई allowance नहीं मिलेगा तो ultimately इससे motivation नहीं बनेगा तो उसलिए उन्हों में काया कि it is therefore necessary to compensate the single-handed BPM by providing allowance for other work than the bona fide work जो extra काम कर रहा है वो उसके लिए तो उसको allowance नहीं मिलेगा तो extra काम नहीं करेगा तो ultimately यह जो combined unity allowance है single-handed BPM के लिए काफी इसमें loss हुआ है उसको जल्दी से जल्दी implement होना जरूरी है तो यह था एक important update और वीडियो पसंद आए तो like कीजिए share कीजिए और subscribe करना ना बूले है वीडियो पसंद आए तो like जरूर किया किजिए इससे अब तरह चले कि आप देख रहे हैं वीडियो thank you for watching this video